नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूटोब चनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हम आज आपको कुछा 11 की कमेस्टी के दूसरे लेशन परमाडू सनस्टा का एक इंपॉर्डेंट टॉपिक लेकर रहे हैं उसके बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों इसक पढ़ते रहेंगे जब तक इलेक्ट्रोनिक बिनास करते रहेंगे मतलब कि बहुत सारे कोश्चन के अंजर के लिए यह आपको नियम जानना बहुत ही जरूरी है तो आईए देखते हैं क्या है इस नियम में देखिए इस नियम को हुन नाम के वैग्यानिक ने दिया था और इसमें कहा क्या गया था मैं आपको बता दूँ कि देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि इलेक्ट्रान कहां रहता है तो इलेक्ट्रान कोसों में रहता है और जब आगे पढ़ेंगे परमाडू माडल तो कोसों के अंदर उपकोस चला जाएगा मतलब उपकोसों में जब और आप पढ़ेंगे तो कोसों के अंदर इलेक्रान चला जाएगा मतलब कच्छक में और ऐसी कच्छक में इलेक्रान की चक्रण से संबंदीद है और उसी से संबंदीद एक नियम हूंड नाम के वेग्यानिक ने किया है और उन्हीं के नियम को हुंड के नियम से जाना जाता है तो देखिए हुंड के नियम की बातों को मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं देखिए उन्हों ने बताया था कि जैसे माल यह अगर पी में तीन है ठीक है अगर पी में यह P क्या है आपको मालूम होते हैं speaking हो सोते है कें लेमन कोस होते हैं और कंचक्छक इन SF citrus के अंदर ही होता है जैसे मैं आपको बता दूं कि यसमें में धुब्ड डू इलेक्ट्रान जाता है ठीक है फीं देस इलेč乾र tava जाता है यह सबी लोगों को मालूम होगा यता है फिम औन 6 इलेक्टरन जाता है इसलिए पी में 3 कच्छक होता है इन कच्छकों को आउरबिटल कहते हैं डी में कुल 10 इलेक्टरन जाता है इसलिए 5 कच्छक होता है यह में कुल 14 इलेक्टरन जाता है इसलिए 7 कच्छक होता है ठीक है तो पी 3 अगर मालजे आप इलेक्ट्रोनिक गया तो इस तरह से अगर आ गया तो आप इस पी के कफ्षक में मतलब यहां पर आपको दिख रहा है कि पी उपको स्में तीन कफ्षक आया तो तीन इलेक्ट्रानों को अगर पी में रखा जाएगा तो कैसे रखा जाएगा उसके वारे में बताये हैं हुंड साहब ने ठीक है तो चले देखते हैं हुंड ने था पी में अग्र ४ के कच्छकों मैं कैसे बरेंगे तो द drafting यहां पर पी में कुल 6 लैक्षक होता है और इन कच्छकों का अंधा हुआ होता है डंबल से सबी को मालूमों का डमरुआ कार बोलते हैं या डंबला कार बोलते हैं ठीक है इस पहले कच्छक का नाम होता है पी यक्स दूसरे कच्छक का नाम होता है पी जेड दोस्ते एक इंपोर्डेंट बात बता दो कि इस लेशन से संबंदि जितने भी इंपोर्डेंट वीडियो है और प को ट्रिक के माधम से बताया गया जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए याद हो जाए और लंबे समय तक याद रहे ठीक है तो चलिए आसा करेंगे कि आप वो वीडियो जरूर देखेंगे कि दोस्तों नहीं के-Amh 미 और तीसरा इलेक्टरन यहाँ हो गया यह हो गया कपशकों में इलेक्रान को भर दिया किस के नियम से होन के नियम से मतलब यह पहला है इसको कहते हैं एंटी किताबं में इस तरह का दिया होगा कि उसको आप गलत मैं समझ केगा वह होता रहा हूं जिससे देखें डी में अगर आठ एलेक्टान हो जाए हम भर सकते कि क्योंकि डी में कुल दस एलेक्टान जाता है ठीक है कहां आप देखेंगे जब आप इलेक्टानिक करते हैं तो उसके आपको दिया रहता है और मैं आपको जब परमाड़ो माडल बताऊंगा तो समझें बताऊंगा कि इन उपकोसं में कितने इलेक्टरान जाते हैं'll वैसे जाते तो है कि डिन दूगल कील्व था इसलिए होते हैं और लृशनार चाहिए पांच कच्छक होते हैं जिनको ऑर्बिटल वह स्टे एक रॉक्राम पहले का नाम क्या होता है yers drawing माइनस इसकोए तो आप अपने से भी बना सकते हैं कोई दिक्कत नहीं ठीक है यह दिखिगैंगे तो पहला एक्टन हैあ यहां पर आप दूसरा div यहां पर चौथा हुलेटान यहां पांचवां यहांало they have इस तरह से भरेंगे आगर अगर यहीद आना यहां अगर यहीं वेट तरह तो एक दो तिन महें अकेले के बहर देशत है अरह और यहां पर आठ थो एक Дो तीन चार पांच ड़ह साथ अठ まतलब के लिखेंगेगे क्या कि Хोनड लखिए नियमानुसार किसी भी उपकोस के कख्षक में तब तक युगमित इलेक्ट्रान नहीं भर सकता जब तक की प्रते कख्षक में 1-1 नौजाए मतलब कि हमने वही यहां पर काम किया है कि दब तक हमarc sem किसी भी पक dei कख्षक में 2 वो एक्षान नहीं बर सकते जब तक कि सब में एक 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 पर गया अब तो आप दूसरा भर सकते हैं यह हो गया अगर मालने यह आ गया और यह में कुल 13 इलेक्ट्रान दिखा दिया जिसे यहां पर 5p 13 गया फोर झाता है इसलिए कितने कफिक हो जाएंगे भई साथ हो जाएंगे ठीक है मैं आपको जब कफिकों का संदूरच्णा बताऊँंगा कुण का नाम बताऊंगा तो detail आपको बता दूंगा साथ हैं तो एक दो फीश्र, पांच, छे साथ हो गया अब देखिए साथ हो गया तो तीरह ही लिक्टान भरना है हुंड ने बताया था कि जब तक सभी कख्षकों में एक लिक्टान नहीं भर जागा तब तक दूसरा वाला नहीं भरेंगे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ बताया थे तीरह है कुल शाथ हो गया आठ नो दस ग्यारा बारा तीरह एक बच गया अब इसमें अगर यूगमित आपसे पूछा जाये तो खींगे थे हो जाएंगे 2 हो जएगा ठीक है तो इस तरह से दोस्तों आशा करता हूं आपको यह उंड का नियम पूरा समझ में आयाह होगा दोस्तों हुंड का नियम तो आप से बोल्ट पेपर में बार-बार पूछा गया है लेकिन यह अगर नहीं भी पूछा गया ना तब भी इनको आपको याद होना चाहिए याद रहना चाहिए क्योंकि इनके बेसिस पर बहुत सारी कोश्चन साल्व होते हैं ठीक है और ज किछ सकते हैं हम उसका आंसर भी दे सकते हैं आपको दोस्तों बगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और अगर वीडियो पसंद करोड़क करें तो CC मिलतें फिर अगली वीक में तब तक आप खूश रहे बैस्त रहे मस्त रहे आपका दिन